जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है बहादुर लोधी और आप लोग देखना शुरू कर चुके हैं Free Education यूट्यूब चैनल। दोस्तों अभी यू पी पुलिस, बी पी एस सी और एस एस सी जी डी जैसे कई सारे एग्जाम लगे हैं और दोस्तों हर एग्जाम में स्पोर्ट करंट अफेयर्स से दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम स्पोर्ट करंट अफेयर्स के ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो कि हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। और दोस्तों हर क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस करेंगे ताकि एग्जामिनर यदि आपको घुमा फिरा कर पूछे तब भी आप क्वेश्चन को सही करके आ सकें। तो आइए दोस्तों बिना किसी देरी के शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। और नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम दो हज़ार चौबीस की पदक तालिका में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो दोस्तों खेलो इंडिया यूथ गेम्स की हम बात करें तो इसकी मेडल टैली में महाराष्ट्र राज्य टॉप पर रहा है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों सारे इंपॉर्टेंट फैक्टों को हम डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों खेलो इंडिया यूथ गेम की बात करें तो ये प्रतियोगिता भारत में स्कूल और कॉलेज के छात्रों के लिए एक राष्ट्रीय स्तर की खेल प्रतियोगिता है। इसका आयोजन किया गया तमिलनाडु के चार शहरों चेन्नई, त्रिची, मदुरई और कोयम्बटूर में। उद्घाटन किया पी एम नरेंद्र मोदी जी ने। इसका शुभंकर वीरा मंगई वेलु नचियार के लिए बनाया गया छठवां संस्करण आयोजित हुआ है और सबसे ज़्यादा मेडल जीते हैं महाराष्ट्र ने। ठीक है, एक सौ अंठावन मेडल जीते हैं, संतावन गोल्ड हैं, अड़तालीस सिल्वर हैं और तिरपन ब्रॉन्ज मेडल हैं। और ये जो प्रतियोगिता है ये किस मंत्रालय के द्वारा आयोजित की जाती है? तो युवा मामलों एवं खेल मंत्रालय के द्वारा आयोजित की जाती है। ओके, नंबर सेकंड क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं। ऑस्ट्रेलियन ओपन दो हज़ार चौबीस हमेशा पूछा जाता है। ऑस्ट्रेलियन ऑस्ट्रेलियन ओपन दो हज़ार चौबीस में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानिक सिनर ने। ये कहाँ के हैं? इटली के हैं। ऑस्ट्रेलियन ओपन से बनने वाले सारे फैक्टों को डिस्कस कर लेते हैं। तो आयोजन कहाँ पर किया गया? ऑस्ट्रेलिया के दो शहरों में, मेलबर्न और विक्टोरिया में। एक सौ बारहवां संस्करण आयोजित हुआ है और मेंस सिंगल का जो टाइटल है इटली के यानिक सिंगर ने जीता है। वुमेन सिंगल का टाइटल जीता है बेलारूस की यरीना सबेलेंका ने। और मेंस डबल्स का जो टाइटल है ये ऑस्ट्रेलिया के मैथ्यू और अपने देश भारत के रोहन बोपन्ना ने जीता है। ठीक है, तो मेंस डबल में भारत के रोहन बोपन्ना भी शामिल हैं, इसलिए इनका नाम जरूर याद रखना। और वहीं हम बात करें वुमेन्स डबल की तो ये जीता है सी एस वेई ताइवान की और एलिस मर्टेंस बेल्जियम की। ठीक है, इन दो महिलाओं की जोड़ी ने। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन से ये सारे फैक्ट याद रखना। अब बताइए कि प्रथम बीच गेम्स दो हज़ार चौबीस का आयोजन कहां पर किया गया? दोस्तों बीच गेम्स का आयोजन पहली बार किया गया है, यानी कि कौन सा संस्करण है? संस्करण है पहला। ठीक है, और इसका आयोजन किया गया है मरीना बीच पर। ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
डिटेल की बात करें तो दोस्तों बीच गेम्स इसका आयोजन किया गया है केंद्र शासित प्रदेश दीव में, ठीक है। और बीच गेम्स में उन आठ खेलों का आयोजन किया गया जो हमारे देश में कम प्रचलित हैं। इसमें प्रमुखतः volleyball, beach boxing, beach soccer, beach kabaddi, रस्साकसी, समुद्री तैराक, मलखम्ब आदि खेल शामिल किए गए। और इस इसमें देश के बीस से अधिक राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के बारह सौ से अधिक प्रतियोगियों ने पार्टिसिपेट किया है। और इस चैंपियनशिप में मध्य प्रदेश राज्य ने टोटल अठारह पदक जीते हैं और मध्य प्रदेश राज्य इन अठारह पदकों के साथ मेडल टैली में पहले स्थान पर है, ठीक है। और महाराष्ट्र चौदह पदकों के साथ कौन से स्थान पर है? दूसरे स्थान पर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वश्रेष्ठ पुरुष फुटबॉल खिलाड़ी का पुरस्कार किसने जीता है, या फिर इस पुरस्कार को कहा जाता है FIFA player of the year. तो FIFA player of the year का जो अवार्ड है ये अर्जेंटीना के फुटबॉलर लियोनेल मेसी ने जीता है, ठीक है, याद रखना। और इसी क्रम में हम बात करेंगे कि सर्वश्रेष्ठ महिला फुटबॉल खिलाड़ी का पुरस्कार किसने जीता है, तो ये जीता है एताना बोनमाती ने, ठीक है। एताना बोनमाती की बात करें तो ये बार्सिलोना की फुटबॉलर हैं। अब दोस्तों हम जान लेते हैं कि दो हज़ार तेईस के सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरस्कारों की सूची में किसने कौन सा अवार्ड जीता है। तो सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी बने हैं अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी और सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला खिलाड़ी बनी है बार्सिलोना की एताना बोनमाती और सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष गोलकीपर बने हैं एंडरसन और महिला गोलकीपर की बात करें तो मैरी अप्स बनी है और सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष कोच की बात करें तो पेप गार्डियोला बने हैं और सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला कोच की बात करें तो सरीना विगमैन बनी हैं। ओके, और नेक्स्ट वन की बात करें तो दिसंबर दो हज़ार तेईस के लिए महिला श्रेणी में I C C player of the month का सम्मान किसे दिया गया? तो I C C player of the month और दिसंबर महीने के लिए ये दिया गया है अपने देश की दीप्ति शर्मा के लिए, ठीक है, याद रखना दीप्ति शर्मा का नाम। और यदि पुरुष कैटेगरी में पूछा जाए तो पुरुष कैटेगरी में ये जो अवार्ड है ऑस्ट्रेलिया के पैट कमिंस को दिया गया है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड दो हज़ार तेईस से किस खिलाड़ी को सम्मानित किया गया? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये दिया गया है चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज रंगी रेड्डी की जोड़ी के लिए। तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, उपर्युक्त दोनों को, ठीक है। और दोनों का संबंध कौन से खेल से है? बैडमिंटन खेल से दोनों का संबंध है, ठीक है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के बारे में मैं आपको बताऊं तो ये देश का सर्वोच्च खेल सम्मान है और इसको पहले राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के नाम से जाना जाता था। फिर छह अगस्त छह अगस्त दो हज़ार इक्कीस को मोदी जी ने इसका नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया। और बदले गए इस नाम के साथ पुरस्कार की राशि कितनी है? पच्चीस लाख रुपए। और इस पुरस्कार की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में और पहली बार यह पुरस्कार दिया गया था हमारे देश के पहले ग्रैंड मास्टर विश्वनाथ आनंद को। ओके, तो सारे फैक्ट आप याद रखेंगे। आइए नेक्स्ट वन की बात करें, उससे पहले दोस्तों आप लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है। यदि आप इसी प्रकार से डिटेल में करंट अफेयर्स को पढ़ना चाहते हैं या फिर यदि आप यूपी की यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, आर ओ, ए आर ओ या फिर यूपी से रिलेटेड किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हों, तो हमारी यूपी जीके और करंट अफेयर्स की ई बुक भी लॉन्च हो गई है। और इसी के साथ हमारी स्टैटिक जीके की सबसे बेस्ट ई बुक लॉन्च हो गई है, स्टैटिक जीके की रामबाण ई बुक। ठीक है, और इन तीनों ई बुक का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो इन तीनों ई बुक को आप जरूर परचेस कर लीजिए। आइए नेक्स्ट वन की हम बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन खिलाड़ियों को Dhyanchand life time achievement award दो हज़ार तेईस मिला है? तो देखो दोस्तों, अभी हमने पढ़ा मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड के बारे में और मैंने बताया कि दो खिलाड़ियों को दिया गया है, एक तो रंगी रेड्डी हैं और दूसरे हैं चिराग शेट्टी। ठीक है, तो इसी कैटेगरी में ये जो अवार्ड है ये कई श्रेणियों में दिया जाता है, जैसे Dhyanchand life time achievement award दो हज़ार तेईस किसे दिया गया? तो ये दिया गया है तीन खिलाड़ियों के लिए। एक बैडमिंटन की खिलाड़ी है मंजूषा कंवर, दूसरी है कबड्डी की खिलाड़ी कविता सेल्वराज और तीसरे हैं हॉकी के player Vineet Kumar Sharma. D option correct हो जाएगा उपर्युक्त तीनों खिलाड़ियों को। और इसी क्रम में आपसे पूछा जाएगा अर्जुन पुरस्कार के बारे में कि दो हज़ार तेईस में अर्जुन पुरस्कार कितने लोगों को दिया गया, कितने खिलाड़ियों को दिया गया? छब्बीस खिलाड़ियों को। एक बार हम फिर से रिवीजन कर लेते हैं। खेल रत्न दो खिलाड़ियों को दिया गया, रंगी रेड्डी और चिराग शेट्टी को। अर्जुन पुरस्कार छब्बीस खिलाड़ियों को। द्रोणाचार्य पुरस्कार और रेगुलर कैटेगरी में पांच कोच को दिया गया और द्रोणाचार्य पुरस्कार लाइफ टाइम कैटेगरी में तीन कोच को दिया गया है। ध्यानचंद पुरस्कार तीन खिलाड़ियों को दिया गया। ठीक है, सभी को याद रखना। और अर्जुन पुरस्कार जीतने वाले जो छब्बीस खिलाड़ी हैं ना, आप चाहें तो इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर मैं ये लिस्ट टेलीग्राम पर डाल दूंगा तो आप वहां से भी इसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल जिनने ज्वाइन नहीं किया है वो ज़रूर ज्वाइन कर लें। जो महत्वपूर्ण फैक्ट होते हैं, महत्वपूर्ण फ्री पीडीएफ होती हैं, उनको मैं टेलीग्राम पर अपलोड कर देता हूं। ओके, अब बताइए, जो मैंने बताया ना कि Dronacharya award for outstanding coach और रेगुलर कैटेगरी में कितने कोच को दिया गया है, तो पांच कोच को दिया गया है। वो पांच कोच कौन कौन से हैं उनके हम नाम देख लेते हैं। तो एक तो कुश्ती के कोच हैं ललित कुमार, शतरंज के कोच हैं आर बी रमेश, पैरा एथलेटिक्स के कोच हैं महावीर प्रसाद सैनी, हॉकी के कोच हैं शिवेंद्र सिंह और मलखम्ब खेल जो कि मध्य प्रदेश का राजकीय खेल है इसके कोच हैं गणेश प्रभाकर देवरुखकर। ओके, इन पांच कोच को दिया गया। और इसी कैटेगरी में बताइए कि Dronacharya award for outstanding coach दो हज़ार तेईस लाइफ टाइम कैटेगरी में कितने कोच को दिया गया? तो ये तीन कोच को दिया गया। एक तो जसकीरत सिंह ग्रेवाल हैं, दूसरे हैं भास्करन ई, तीसरे हैं जयंत कुमार पुसीलाल। ठीक है, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा उपर्युक्त तीनों कोचों को। अब बताओ कि हाल ही में विजय हजारे ट्रॉफी दो हज़ार तेईस चौबीस किसने जीती है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों हरियाणा ने। और हम बात करें कि हरियाणा ने हराया किसको है, तो हरियाणा ने राजस्थान को हराया है। टेनिस टूर्नामेंट डेविस कप दो हज़ार तेईस का खिताब किसने जीता? तो डेविस कप दो हज़ार तेईस का खिताब जीत लिया है इटली ने। ठीक है, डेविस कप की बात करें तो इटली ने ऑस्ट्रेलिया को टू जीरो से हराकर डेविस कप जीता है। और डेविस कप क्या है? तो इसको टेनिस का वर्ल्ड कप कहा जाता है और इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ में। ओके, अच्छा, इसी क्रम में एक और क्वेश्चन पूछा जाएगा, बिली जीन किंग कप दो हज़ार तेईस किसने जीता है? तो ये जीता है कनाडा ने। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। कनाडा ने इटली को हराया है दो जीरो से और बिली जीन किंग कप दो हज़ार तेईस के खिताब अपने नाम कर लिया। जो बिली जीन किंग कप है ना, ये अंतर्राष्ट्रीय टेनिस प्रतियोगिता है और इसको महिलाओं का टेनिस कहा जाता है। और पुरुषों का टेनिस किसको कहा जाता है, या फिर पुरुषों का टेनिस वर्ल्ड कप कहा जाता है डेविस कप को। और इसी प्रकार से बिली जीन किंग कप को महिलाओं का टेनिस वर्ल्ड कप कहा जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, आई सी सी पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस का खिताब किसने जीता? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये खिताब जीता है ऑस्ट्रेलिया ने। ठीक है, और किसको हराया? तो अपन को हरा दिया है, अपने देश भारत को हरा दिया। तो भारत रनर अप रहा है और ऑस्ट्रेलिया ने भारत को छह विकेट से हराया है। और कंप्लीट डिटेल की बात कर लेते हैं तो क्रिकेट वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस का आयोजन भारत में किया गया, तेरहवां संस्करण आयोजित हुआ है। इसका शुभंकर विलेज और टोंको को बनाया गया। एथम सॉन्ग था इसका दिल जश्न बोले और इस सॉन्ग के कंपोजर थे प्रीतम। और जीता है ऑस्ट्रेलिया ने और ऑस्ट्रेलिया ने ये टाइटल छठवीं बार जीता है। ऑस्ट्रेलिया की कप्तानी करी पैट कमिंस ने और रनर अप यानी कि उपविजेता रहा है भारत। भारत की तरफ से कप्तानी करी रोहित शर्मा ने। और प्लेयर ऑफ the tournament का जो खिताब है ये विराट कोहली को दिया गया। Player of the match final का अवार्ड दिया गया है ट्रेविस हेड को, ये ऑस्ट्रेलिया के हैं। और गोल्डन बूट अवार्ड जो है, गोल्डन बैट अवार्ड ये विराट कोहली को दिया गया। और गोल्डन बैट अवार्ड दिया जाता है मोस्ट रन बनाने वाले खिलाड़ी को। ठीक है, तो इन्होंने सात सौ पैंसठ रन बनाए हैं। गोल्डन बॉल अवार्ड दिया जाता है सबसे विकेट लेने वाले खिलाड़ी को, तो मोहम्मद शमी को दिया गया। मोहम्मद शमी ने पूरे वर्ल्ड कप में चौबीस विकेट लिए हैं। ओके, नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं पुरुष क्रिकेट एशिया कप की। तो ये खिताब किसने जीता है? अपने देश भारत ने जीता है। ठीक है, और पुरुष क्रिकेट एशिया कप जो है भारत ने श्रीलंका को फाइनल मैच में दस विकेट से हराकर ये खिताब अपने नाम कर लिया। आयोजन किया गया था श्रीलंका और पाकिस्तान दोनों देशों में। सोलहवां संस्करण आयोजित हुआ है। विजेता टीम भारत के कप्तान कौन थे? रोहित शर्मा। और विजेता टीम श्रीलंका के कप्तान थे दासुन सनाका। और इसमें प्लेयर ऑफ the tournament दिया गया कुलदीप यादव को भारत के, और player of the match final में दिया गया है मोहम्मद सिराज को, ये भी भारत के हैं। अब बताओ, खेलो इंडिया पैरा गेम्स दो हज़ार तेईस की पदक तालिका में किस राज्य ने पहला स्थान हासिल किया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, हरियाणा राज्य ने। खेलो इंडिया पैरा गेम्स की बात करें तो आयोजन नई दिल्ली में किया गया, पहला संस्करण है, याद रखना। क्योंकि पहला संस्करण होता है ना तो वो क्वेश्चन अपने आप में इम्पोर्टेंट हो जाता है, ठीक है। और खेलो इंडिया पैरा गेम्स दो हज़ार तेईस की पदक तालिका में हरियाणा ने टोटल एक सौ पाँच मेडल जीते हैं, ठीक है। उसमें से चालीस गोल्ड हैं, उनतालीस सिल्वर हैं और छब्बीस ब्रॉन्ज मेडल हैं। हरियाणा पहले स्थान पर है, उत्तर प्रदेश दूसरे स्थान पर है, तमिलनाडु तीसरे स्थान पर है और गुजरात चौथे स्थान पर है। और इसी क्रम में बताओ कि under nineteen cricket Asia cup दो हज़ार तेईस किस देश की टीम ने जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बांग्लादेश की टीम ने, ठीक है। तो बांग्लादेश की टीम ने यू ए ई को एक सौ पंचानवे रनों से हराकर पहली बार under nineteen cricket Asia cup दो हज़ार तेईस का खिताब अपने नाम कर लिया और इसका आयोजन किया गया यू ए ई के दुबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, hockey tournament Sultan Johor cup दो हज़ार तेईस किसने जीता? तो दोस्तों सुल्तान जोहर कप दो हज़ार तेईस जीत लिया है जर्मनी ने। और जर्मनी ने हराया किसको है? तो ऑस्ट्रेलिया को penalty shoot out penalty shoot out में तीन एक से हराया है। और सुल्तान जोहर कप का आयोजन कहां पर किया गया? तो मलेशिया के कुआलालंपुर में आयोजन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय खिलाड़ी को I C C T twenty international player of the year दो हज़ार तेईस चुना गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा भारत के सूर्य कुमार यादव के लिए। और याद रखना दोस्तों, आई सी सी ने इनको दूसरी बार ये सम्मान दिया है, ठीक है। पहली बार कब दिया था? दो हज़ार बाईस में, और अभी फिर से दिया है दो हज़ार तेईस में। अच्छा, आई सी सी ने पूरे साल भर में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों को विभिन्न कैटेगरियों में अवार्ड दिए हैं जो कि इम्पोर्टेंट हैं। तो एक बार में हम देख लेते हैं। देखिए, आई सी सी पुरुष one day cricketer of the year का अवार्ड किसको दिया है? अपने देश के विराट कोहली को। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और वनडे की हम बात कर रहे हैं। और इसी क्रम में आई सी सी महिला one day cricketer of the year का अवार्ड श्रीलंका की चमारी अट्टापट्टू को दिया गया। और पुरुष टेस्ट का अवार्ड किसको दिया गया? ऑस्ट्रेलिया के उस्मान ख्वाजा को। और पुरुष T twenty cricketer of the year का अवार्ड दिया गया है सूर्य कुमार यादव को, ठीक है, भारत के। मैंने बताया कि इनको दूसरी बार दिया गया, पहली बार दो हज़ार बाईस में दिया गया था और अभी फिर से दिया गया है दो हज़ार तेईस में, ठीक है। और आई सी सी महिला T twenty cricketer of the year का अवार्ड वेस्ट इंडीज़ की हेली मैथ्यूज को दिया गया। और आई सी सी पुरुष emerging cricketer of the year का जो अवार्ड है न्यूजीलैंड की रचिन रविंद्र को दिया गया। और आई सी सी महिला emerging cricketer of the year का अवार्ड दिया गया ऑस्ट्रेलिया की फोएबे लिचफील्ड के लिए, ठीक है। और आई सी सी पुरुष associate cricketer of the year, यहाँ पर एसोसिएट लिखा है तो associate cricketer of the year का जो अवार्ड है ये नीदरलैंड के बास डी लीडे के लिए दिया गया। और महिला एसोसिएट की बात करें तो ये दिया गया है केन्या की क्वेंटोर एबेल के लिए। I C C umpire of the year की बात करें तो ये इंग्लैंड के रिचर्ड इलिंगवर्थ को दिया गया है। और I C C spirit of the cricket award दिया गया है जिम्बाब्वे टीम के लिए, ठीक है। तो ये भी इम्पोर्टेंट है, ये सारे याद रखेंगे। वीडियो है थोड़ा सा लेंदी हो सकता है क्योंकि मैं सभी क्वेश्चन को बिल्कुल डिटेल से डिस्कस कर रहा हूं। और दोस्तों ये सारी डिटेल आपको कहां पर मिल जाएगी, हमारी ई बुक के अंदर आपको सारे ट्रेंडिंग टॉपिक मिल जाएंगे जहां से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। और हमारी करंट अफेयर्स की ई बुक को अपडेट कर दिया है, तो आप चाहें तो इस ई बुक को परचेस कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगी। बताइए सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी दो हज़ार तेईस का खिताब किस टीम ने जीता? करेक्ट आंसर हो जाएगा पंजाब टीम ने, ठीक है। और सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो क्रिकेट खेल से संबंध है। बताओ उन्नीसवें एशियाई खेल दो हज़ार तेईस की पदक तालिका में भारत किस स्थान पर है? तो उन्नीसवें एशियन गेम की बात करें, अपना देश भारत मेडल टैली में चौथे स्थान पर है। डिटेल की बात कर लेते हैं तो देखिए उन्नीसवें एशियाई खेल दो हज़ार बाईस है, लेकिन आयोजन किया गया दो हज़ार तेईस में और चाइना के चाइना के हांगझोउ शहर में आयोजन किया गया। संस्करण उन्नीसवां है। आदर्श वाक्य क्या है? सदैव आगे। और पदक तालिका में सबसे ज़्यादा मतलब पहला स्थान चाइना का है, चाइना ने सबसे ज़्यादा तीन सौ तिरासी मेडल जीते हैं। दूसरे स्थान पर जापान है, तीसरे स्थान पर साउथ कोरिया है और अपना देश भारत जो है ये फोर्थ पोजीशन पर है, ठीक है। और इसी क्रम में हम बात कर लेते हैं चौथे पैरा एशियाई खेल दो हज़ार बाईस की, जो कि दो हज़ार तेईस में आयोजित हुए हैं। इसमें बताओ कि किस देश ने सबसे अधिक पदक जीते हैं? तो सबसे ज़्यादा पदक चाहे एशियन गेम की बात करें चाहे पैरा एशियन गेम की बात करें, चाइना ने ही जीते हैं और चाइना ही जीतता है, ठीक है। इसके बारे में डिटेल से समझ लेते हैं।
तो देखिए जो पैरा एशियन गेम है ना, ये दिव्यांग एथलीट का, इसमें क्या होता है, दिव्यांग एथलीट हिस्सा लेते हैं। आयोजन चाइना के हांगझोउ में ही किया गया। इसका फोर्थ एडिशन है, ठीक है, कौन सा फोर्थ एडिशन है। और इसका मोटो क्या है? दिल मिलते हैं सपने चमकते हैं। और पदक तालिका में सबसे ज़्यादा जो मेडल हैं ये जीते हैं चाइना ने। कितने जीते हैं? पाँच सौ इक्कीस मेडल जीते हैं। और दूसरे नंबर पे ईरान है, तीसरे पे जापान है, चौथे पे साउथ कोरिया है और भारत कौन से स्थान पर है? पाँचवें पर, ठीक है। और एशियन गेम में भारत कौन से स्थान पर था? एशियन गेम में चौथे स्थान पर था और पैरा एशियन गेम में अपन पांचवें स्थान पर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल दो हज़ार तेईस की पदक तालिका में प्रथम स्थान पर कौन रहा है? तो जो सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल है ना, इनमें पहले स्थान पर रहा है महाराष्ट्र। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। डिटेल की बात करें तो देखिए सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल है ना, मतलब संस्करण कौन सा है? सैंतीसवां। आयोजन किया गया है गोवा में और इसका शुभंकर किसको बनाया गया? तो एक भारतीय बाइसन को बनाया गया। भारतीय बाइसन एक गोजातीय जीव है और इसका आदर्श वाक्य क्या है? गोवा सेट हो जाओ। और एथम सॉन्ग है खेल ऐसा खेल जैसे कोई खेला ना हो। और इससे एथम सॉन्ग के सिंगर कौन है? समर्पित गोलानी इसके सिंगर हैं। और राजा भलेंद्र सिंह ट्रॉफी किसको दी गई है? तो देखिए राजा भलेंद्र सिंह ट्रॉफी उसको दी जाती है जिसने सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल जीते हों। तो सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल भी किसने जीते हैं? महाराष्ट्र ने जीते हैं। और मेडल टैली में पहले स्थान पर महाराष्ट्र ही है, ठीक है। सर्वश्रेष्ठ पुरुष एथलीट का अवार्ड दिया गया श्रीहरि नटराज को, भारतीय तैराक हैं। और सर्वश्रेष्ठ महिला एथलीट का अवार्ड दो महिलाओं को दिया गया, एक तो उड़ीसा की प्रणति नायक हैं और दूसरी है महाराष्ट्र की संयुक्त प्रसेन काले। ओके, और पदक तालिका मैंने बताया कि महाराष्ट्र पहले स्थान पर है, सर्वश्रेष्ठ की टीम दूसरे स्थान पर है, हरियाणा की तीसरे स्थान पर, मध्य प्रदेश की चौथे पर। और आयोजन कहाँ पर किया गया था? गोवा में, ठीक है। तो जो मेजबान राज्य गोवा, ये नौवें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, I P L दो हज़ार तेईस का खिताब किसने जीता? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी एस के यानी कि चेन्नई सुपर किंग्स टीम ने। डिटेल की बात करें तो सी एस के ने किसको हराया है? गुजरात टाइटंस को पांच विकेट से हराया है। और सी एस के ने पांचवी बार I P L की ट्रॉफी जीती है। विजेता कौन है? सी एस के। और इसकी कप्तानी करी महेंद्र सिंह धोनी ने। उप विजेता है गुजरात टाइटंस और इसकी कप्तानी करी हार्दिक पंड्या ने। आयोजन भारत में ही किया गया है और दो हज़ार तेईस में I P L का सोलहवां संस्करण आयोजित हुआ था। ऑरेंज कैप का खिताब मोस्ट रन बनाने वाले प्लेयर को दिया जाता है, किसको दिया गया? शुभमन गिल को। और पर्पल कैप का खिताब दिया जाता है मोस्ट विकेट लेने वाले प्लेयर को, किसको दिया गया? मोहम्मद शमी को।
बताओ इसी क्रम में डब्ल्यू पी एल दो हज़ार तेईस की पहली चैंपियन टीम कौन बनी है? तो देखिए दोस्तों, जिस प्रकार से I P L होता है उसी प्रकार से महिलाओं के लिए डब्ल्यू पी एल यानी कि वुमेन्स प्रीमियर लीग पहली बार खेला गया है, ठीक है। और इसकी जो पहली चैंपियन टीम है ये मुंबई इंडियंस बनी है। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। डिटेल की बात करें तो मुंबई इंडियंस ने दिल्ली कैपिटल को सात विकेट से हराकर पहली बार डब्ल्यू पी एल की ट्रॉफी अपने नाम करी। मैंने बताया कि फर्स्ट एडिशन है, आयोजन मुंबई में किया गया, टोटल पांच टीमों ने हिस्सा लिया है। ऑरेंज कैप का खिताब दिया गया है दिल्ली कैपिटल की मैग लेनिंग के लिए, पर्पल कैप दिया गया है मुंबई इंडियंस की हेली मैथ्यूज के लिए और प्लेयर ऑफ the tournament का अवार्ड भी हेली मैथ्यूज को ही दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस टीम को हराकर पहला महिला under nineteen T twenty world cup दो हज़ार तेईस जीता है? तो देखिए दोस्तों, महिला under nineteen T twenty world cup ये भी पहली बार आयोजित किया गया है, यानी कि इसका भी पहला संस्करण है। जीता किसने है? भारत ने जीता है। भारत ने किसको हराया है? इंग्लैंड को हराया है, ठीक है। और डिटेल की बात करें तो भारत ने उनतीस जनवरी दो हज़ार तेईस को इंग्लैंड को हराया है और सात विकेट से हराया है, ठीक है। और ये पहला वर्ल्ड कप था महिला under nineteen T twenty world cup, ठीक है। किसने जीत लिया है? भारत ने जीत लिया है। और आयोजन कहाँ पर किया गया? साउथ अफ्रीका में आयोजन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रग्बी विश्व कप दो हज़ार तेईस का खिताब किसने जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दक्षिण अफ्रीका ने। और दक्षिण अफ्रीका ने फाइनल में किसको हराया है? न्यूजीलैंड को हराया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस की पदक तालिका में भारत किस स्थान पर रहा है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों अपना देश भारत जो है ये पांचवें स्थान पर रहा है। और डिटेल की बात करें तो एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस का आयोजन किया गया दक्षिण कोरिया के प्योंगयांग शहर में और छब्बीसवां संस्करण आयोजित हुआ है। और इसमें पुरुष एकल का खिताब जीता है चाइना की मांग लांग ने और महिला एकल का खिताब जीता है चाइना की वांग मान्यू ने। और सर्वाधिक पदक किसने जीते हैं? चाइना ने ही जीते हैं। टोटल पंद्रह पदक जीते हैं और पंद्रह पदकों के साथ चाइना पहले स्थान पर है। भारत और हांगकांग एक एक कांस्य पदक के साथ पदक तालिका में पांचवें स्थान पर है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, फीफा महिला वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस का खिताब किसने जीता? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों स्पेन ने। और स्पेन ने इंग्लैंड को एक जीरो से हराकर ये खिताब जीता है, ठीक है। और स्पेन ने पहली बार फीफा महिला विश्व कप का खिताब अपने नाम किया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फीफा महिला वर्ल्ड कप, इसलिए इसके सारे फैक्टों को हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, आयोजन किया गया ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में, नौवां संस्करण आयोजित हुआ है। जीता है स्पेन ने, तो स्पेन की कप्तानी किसने करी? ओल्गा कार्मोना ने। और विजेता है इंग्लैंड। और तीसरा स्थान है स्वीडन का, शुभंकर बनाया गया तजुनी को। टोटल बत्तीस टीमें शामिल हुई हैं। और जो फुटबॉल मतलब जिस फुटबॉल से वर्ल्ड कप खेला गया उसका नाम ओसियान्स रखा गया। गोल्डन बॉल अवार्ड दिया गया एटाना बोनमाती को और गोल्डन बूट अवार्ड दिया गया हेनाता मियाजावा को और गोल्डन ग्लव्स अवार्ड दिया गया मेरी एरप्स को और फीफा यंग प्लेयर का अवार्ड दिया गया सालमा परलुयोलो के लिए। और इनामी राशि यानी कि विजेता टीम जो कि स्पेन की टीम है इसको इनामी राशि दी गई है चार दशमलव दो नौ मिलियन अमेरिकी डॉलर या फिर रुपए में बात करें तो पैंतीस करोड़ रुपए दिए गए हैं। बताओ FIFA under twenty world cup दो हज़ार तेईस की मेज़बानी किस देश ने करी है? अर्जेंटीना ने मेज़बानी करी है, ठीक है। और आपसे विजेता पूछा जाएगा कि FIFA under twenty world cup किसने जीता है, तो उरुग्वे ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरुष हॉकी वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस का खिताब किसने जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा जर्मनी की टीम ने। पुरुष हॉकी वर्ल्ड कप इंपॉर्टेंट है, सारे फैक्टरों को डिस्कस कर लेते हैं। तो पुरुष हॉकी वर्ल्ड कप का जो फाइनल मुकाबला है ना, ये भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में जर्मनी और बेल्जियम के बीच में हुआ है, ठीक है। और जर्मनी ने बेल्जियम को पेनल्टी शूटआउट में हराकर ये खिताब अपने नाम कर लिया है, ठीक है। तो विजेता जर्मनी है, जर्मनी ने गोल्ड मेडल जीता है। उपविजेता बेल्जियम है, बेल्जियम ने सिल्वर मेडल जीता है। और ब्रॉन्ज मेडल किसने जीता है? नीदरलैंड ने। नीदरलैंड का तीसरा स्थान है। आयोजन उड़ीसा में किया गया और पंद्रहवां संस्करण खेला गया है। अब बताओ हॉकी एशियन चैंपियन ट्रॉफी दो हज़ार तेईस का खिताब किस देश ने जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अपने देश भारत ने। तो हॉकी एशियन चैंपियन ट्रॉफी का सातवां संस्करण खेला गया है। आयोजन किया गया तमिलनाडु के राधाकृष्णन स्टेडियम में और भारत ने मलेशिया को चार एक से हराया है, ठीक है। और भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान कौन है? तो हरमनप्रीत सिंह हैं। और इसी क्रम में आपसे पूछा जाएगा महिला हॉकी एशियन चैंपियन ट्रॉफी के बारे में, तो महिलाओं का खिताब भी किसने जीता है? भारत की टीम ने ही जीता है, ओके। और आयोजन कहाँ पर किया गया? झारखंड के रांची में। और भारत ने किसको हराया है? तो जापान को चार शून्य से हराया है। बताओ। नेक्स्ट है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स दो हज़ार तेईस की पदक तालिका में कौन सा विश्वविद्यालय टॉप पर रहा है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स में पंजाब यूनिवर्सिटी टॉप पर रही है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए पंजाब यूनिवर्सिटी जो है ये पदक तालिका में उनहत्तर पदकों के साथ पहले स्थान पर रही है। गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर की है, ये दूसरे स्थान पर रही है। और जैन यूनिवर्सिटी है कर्नाटक की, ये रही है तीसरे स्थान पर। और दिलीप ट्रॉफी की हम बात कर लेते हैं तो दिलीप ट्रॉफी दो हज़ार तेईस जीती है दक्षिण क्षेत्र की टीम ने। ठीक है, दिलीप ट्रॉफी का संबंध पूछा जाता है कि किस खेल से संबंध है, क्रिकेट खेल से संबंध है। और इस साल दिलीप ट्रॉफी का साठवां संस्करण खेला गया। कौन सा साठवां संस्करण खेला गया है? अब बताओ, खेलो इंडिया विंटर गेम्स दो हज़ार तेईस की जो पदक तालिका है इसमें कौन सा राज्य पहले स्थान पर रहा है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर पहले स्थान पर रहा है। ठीक है, और आयोजन कहाँ पर किया गया? तो जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में तीसरा संस्करण आयोजित हुआ है और पहले स्थान पर जम्मू कश्मीर है, दूसरे स्थान पर है महाराष्ट्र। और दोस्तों इसी क्रम में आपसे पूछा जाएगा वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स दो हज़ार तेईस में भारतीय खिलाड़ियों ने कुल कितने मेडल जीते हैं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा भारतीय खिलाड़ियों ने छब्बीस मेडल जीते हैं। ठीक है, और वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स का इकतीसवां संस्करण खेला गया है, चाइना के चेंगदू में आयोजन किया गया। पदक तालिका में पहले स्थान पर चाइना ही है। चाइना ने टोटल एक सौ अठहत्तर मेडल जीते हैं और भारत ने टोटल छब्बीस मेडल जीते हैं और भारत पदक तालिका में सातवें स्थान पर रहा है। ठीक है, तो यही क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत के खिलाड़ियों ने कितने मेडल जीते हैं, छब्बीस मेडल जीते हैं। बताओ, एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस का खिताब किस देश की टीम ने जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अपने देश भारत की टीम ने। तो एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप का आयोजन किया गया दक्षिण कोरिया में, जीता है भारत ने, हराया है ईरान को। और भारतीय कबड्डी टीम के कप्तान पूछे जाएंगे तो आप कहेंगे पवन सहरावत हैं। बताओ, जूनियर कबड्डी विश्व चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस के खिताब भारत ने पहली बार जीता है। तो आपको बताना है कि भारत ने किस देश को हराकर जीता है? अपने देश भारत ने ईरान को हराया है। ओके, जूनियर कबड्डी विश्व चैंपियनशिप का आयोजन किया गया है ईरान के उमरिया में। ठीक है, दूसरा संस्करण है। इस चैंपियनशिप में भारत ने पहली बार भाग लिया और भारत पहली बार विजेता बना। हराया किस किसको है भारत ने? तो भारत ने ईरान को हराया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली महिला कबड्डी लीग का खिताब किस टीम ने जीता है? तो पहली बार महिलाओं का कबड्डी लीग हुआ है और किस टीम ने ये जीता है? उमा कोलकाता ने। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, और हम बात करें कि उमा कोलकाता टीम ने पंजाब पैंथर्स को हराया है। ठीक है, और आयोजन कहाँ पर किया गया? दुबई में। कौन सा एडिशन है? फर्स्ट एडिशन है। बताओ, महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस में भारत ने कुल कितने मेडल जीते हैं? तो दोस्तों भारत ने टोटल चार मेडल जीते हैं। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और भारत ने जो चार मेडल जीते हैं ना, चारों के चारों गोल्ड मेडल हैं। तो महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप की हम बात कर लेते हैं। आयोजन किया गया नई दिल्ली में, तेरहवां संस्करण खेला गया है और इसके लिए शुभंकर बनाया गया वीरा को। भारत ने टोटल चार मेडल जीते हैं और चारों के चारों गोल्ड मेडल हैं। तो चारों हम देख लेते हैं। एक तो नीतू घंघस ने जीता, हरियाणा की हैं। दूसरा स्वीटी बूरा ने, ये भी हरियाणा की हैं। तीसरे जीता है निकहत जरीन ने, तेलंगाना की हैं। और चौथा जीता है लवलीना बोरगोहेन ने, ये कहाँ की हैं? असम की हैं। ठीक है, और निकहत जरीन ने लगातार दूसरा गोल्ड जीता है। पहला गोल्ड इन्होंने दो हज़ार बाईस में जीता था और अब जीत लिया है दो हज़ार तेईस में। ठीक है, पदक तालिका में भारत का पहला स्थान है, चाइना का दूसरा स्थान है, रूस का तीसरा स्थान है। और एक फैक्ट याद रखना कि जो एमसी मैरी कॉम है ना, भारतीय मुक्केबाज, उन्होंने इस चैंपियनशिप में सबसे ज़्यादा बार छः बार गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, छठवीं युवा महिला राष्ट्रीय मुक्केबाजी चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस के खिताब किसने जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा हरियाणा ने जीता है। ठीक है, और ये जो चैंपियनशिप है इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में इसका आयोजन किया गया। बताओ, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस में अमन सहरावत ने किस भार वर्ग में गोल्ड मेडल जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा अमन सहरावत ने संतावन किलोग्राम भार वर्ग में गोल्ड मेडल जीता है। देखिए क्वेश्चन कुछ भी बन जाता है एग्जाम में। ये पूछा जा सकता था कि अमन सहरावत ने कौन सा मेडल जीता, गोल्ड, ब्रॉन्ज, सिल्वर। ठीक है, तो गोल्ड मेडल जीता है और किस भार वर्ग में जीता है? संतावन किलोग्राम भार वर्ग में जीता है। तो एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप से और कौन कौन से फैक्ट बन सकते हैं सभी को हम समझ लेते हैं। आयोजन बन सकता है तो कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना में आयोजन किया गया। और भारत ने टोटल कितने मेडल जीते हैं? तेरह मेडल जीते हैं, एक गोल्ड है। और गोल्ड किसने जीता है? अमन सहरावत ने संतावन किलोग्राम भार वर्ग में, और तीन सिल्वर जीते हैं अंतिम पंघाल ने, रुपिन गहलावत ने और निशा दाहिया ने, और नौ जीते हैं भारत ने ब्रॉन्ज मेडल। ओके, अच्छा, हम बात करें चेस वर्ल्ड कप की, या फिर इसको फीडे चेस वर्ल्ड कप भी कहा जाता है, ये किसने जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा नॉर्वे के शतरंज खिलाड़ी हैं मैग्नसन कार्लसन। ठीक है, और हम बात करें उप विजेता कौन है, क्योंकि ये महत्वपूर्ण है अपने देश भारत के हैं। ठीक है, आर प्रज्ञानंद जो हैं ये उप विजेता हैं, भारत के हैं, लेकिन कहाँ से ये बिलोंग करते हैं? तो ये चेन्नई के रहने वाले हैं। बताइए इसी क्रम में भारत की चौरासीवीं ग्रैंड मास्टर कौन बनी है? तो चौरासीवीं ग्रैंड मास्टर बन गई है आर वैशाली। ठीक है, आर वैशाली कहाँ से बिलोंग करती हैं? ये तमिलनाडु से बिलोंग करती हैं। तो आर वैशाली जो है ये ग्रैंड मास्टर का खिताब हासिल करने वाली भारत की चौरासीवीं और महिलाओं के क्रम में ये तीसरी महिला बनी है। अच्छा, यदि आपसे पूछा जाए कि भारत की पहली महिला ग्रैंड मास्टर कौन बनी है, तो आप कहेंगे एस विजय लक्ष्मी बनी है। अच्छा, और पुरुषों का पूछा जाए कि भारत के पहले ग्रैंड मास्टर कौन है, तो विश्वनाथ आनंद हैं। ये ग्रैंड मास्टर होता क्या है? तो देखिए, विश्व शतरंज संगठन फीडे के द्वारा शतरंज खिलाड़ियों को दी जाने वाली सर्वोच्च उपाधि होता है ग्रैंड मास्टर। बताओ, अभी इसी साल कितने ग्रैंड मास्टर बने हैं? तो देखिए चौरासी भी मैंने आपको बताया आर वैशाली बनी है। इससे पहले तेरासी भी तेरासी में कौन बने थे? आदित्य एस सामंत। बयासी में बने थे बुप्पला प्रणीत। इक्यासी में बने थे सायंतन दास। अस्सी में बने थे विघ्नेश एन आर। ठीक है, ये सब कब बने? तो ये दो हज़ार तेईस में बने। ठीक है, पहले मैंने आपको बताए थे, अभी बताए विश्वनाथ आनंद उन्नीस सौ अट्ठासी में बने थे और भारत की पहली महिला शतरंज ग्रैंड मास्टर एस विजय लक्ष्मी बनी थी, वर्ष दो हज़ार में बनी थी। ओके, बताओ किस देश के डिंग लिरेन सत्रहवें विश्व पुरुष शतरंज चैंपियन बने हैं? तो सत्रहवें विश्व पुरुष शतरंज चैंपियन जो है ये डिंग लिरेन बने हैं और ये किस देश के हैं? तो ये चाइना देश के हैं। कहाँ के? चाइना देश के। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और बताइए पांचवी बार विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप पुरुष कैटेगरी में किस खिलाड़ी ने जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा मैग्नसन कार्लसन ने जीता है। और मैंने बताया था ये कहाँ के खिलाड़ी हैं? तो ये नॉर्वे के खिलाड़ी हैं और इन्होंने ही शतरंज वर्ल्ड कप अपने नाम किया है। ठीक है, और जो विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप इसका आयोजन उज्बेकिस्तान के समरकंद में किया गया। जीता किसने है? तो नॉर्वे के शतरंज खिलाड़ी मैग्नसन कार्लसन ने ये जीत लिया है। और इसी क्रम में हम बात करें कि विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप महिला कैटेगरी में किस खिलाड़ी ने गोल्ड मेडल जीता है? तो गोल्ड मेडल जीता है अनास्तासिया बोडनारुक ने। ठीक है, ये किस देश की शतरंज खिलाड़ी हैं? तो ये रूस की शतरंज खिलाड़ी हैं। अच्छा, इसी क्रम में एक और क्वेश्चन पूछा जाएगा कि विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप महिला कैटेगरी में भारतीय खिलाड़ी कोनरू हम्पी ने कौन सा मेडल जीता है? तो कोनरू जो हम्पी हैं इन्होंने जीता है सिल्वर मेडल। कौन सा? Silver medal. B option correct हो जाएगा। बताओ क्रिकेट टूर्नामेंट रणजी ट्रॉफी दो हज़ार तेईस का खिताब किसने जीता? सौराष्ट्र की टीम ने रणजी ट्रॉफी का खिताब जीत लिया है। ठीक है, और सौराष्ट्र की टीम ने पश्चिम बंगाल को नौ विकेट से हराकर रणजी ट्रॉफी दो हज़ार बाईस तेईस का खिताब जीता। अट्ठासीवां संस्करण है। बताइए फुटबॉल प्रतियोगिता है किंग्स कप दो हज़ार तेईस, तो किंग्स कप दो हज़ार तेईस का खिताब किसने जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा इराक ने जीता है। और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? तो थाईलैंड के अंदर इसका आयोजन किया गया। अब बताओ कि football tournament Spanish super cup दो हज़ार तेईस का खिताब किसने जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये जो खिताब है ना ये बार्सिलोना एफ सी टीम ने जीता है। ठीक है, और उपविजेता आपसे पूछा जाएगा तो आप कहेंगे रियल मैड्रिड एफ सी जो है ये उपविजेता यानी कि रनर अप है। और आयोजन कहाँ पर किया गया? तो सऊदी अरब के रियाद में इसका आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप है संतोष ट्रॉफी दो हज़ार तेईस, तो संतोष ट्रॉफी दो हज़ार तेईस की विजेता टीम का नाम बताइए फटाफट से।
तो संतोष ट्रॉफी पूछा जाता है किसने जीत लिया है? कर्नाटक की टीम ने जीत लिया है, ठीक है। इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ इकतालीस में, छिहत्तरवां संस्करण है। और देखिए आयोजन कहाँ पर किया गया, तो चैंपियन का जो फाइनल मैच है ना, ये सऊदी अरब की राजधानी रियाद में और किंग फहद इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला गया। जीता है कर्नाटक ने और उपविजेता कौन है? तो मेघालय की टीम उपविजेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डूरंड कप दो हज़ार तेईस का खिताब किसने जीता? तो डूरंड कप का जो खिताब है ना, ये मोहन बागान की टीम ने जीता है। किसने? मोहन बागान की टीम ने। अब जो डूरंड कप है ये घरेलू फुटबॉल प्रतियोगिता है और इसका एक सौ बत्तीसवां संस्करण आयोजित हुआ है। और पहली बार ये कब आयोजित हुए थे? उन्नीस सौ अट्ठासी में, और पहली बार ये शिमला में आयोजित किए गए थे। बताओ, चौथा एशियाई खो खो चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस कहाँ आयोजित की गई? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका आयोजन किया गया असम में, ठीक है। और एशियाई खो खो चैंपियनशिप का चौथा संस्करण है, असम के बक्सा जिले में आयोजन किया गया। और इस चैंपियनशिप में भारत की पुरुष और महिला दोनों टीमें विजेता रही हैं। बताओ, विश्व स्नूकर चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस का खिताब किसने जीता? आप लोगों को भी आंसर करना है और वीडियो के लास्ट में बताना है कि आप कितने क्वेश्चन के सही आंसर दे पा रहे हैं। फटाफट से आप कमेंट सेक्शन में आंसर कीजिए। तो विश्व स्नूकर चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस के खिताब जो है ये लुका वर्सेल ने जीता है। कहाँ के हैं? बेल्जियम के। और ये जो चैंपियनशिप इसका आयोजन किया गया इंग्लैंड में। बताइए, एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस की पदक तालिका में भारत किस स्थान पर रहा है? करेक्ट आंसर हो जाएगा अपना देश भारत जो है ये तीसरे स्थान पर रहा है, ठीक है। और एशियाई एथलेटिक्स की बात करें तो आयोजन किया गया बैंकॉक में। पहले स्थान पर जापान है, दूसरे स्थान पर चाइना है, तीसरे स्थान पर है अपना देश भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा option B Neeraj Chopra. Detail से समझ लेते हैं तो देखिए, विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन किया गया हंगरी के बुडापेस्ट में, उन्नीसवां संस्करण खेला गया है। और दोस्तों पदक तालिका की यदि हम बात करें तो सबसे ज़्यादा अमेरिका ने उनतीस मेडल जीते हैं, ठीक है। अपने देश भारत ने केवल एक गोल्ड मेडल जीता है और एक गोल्ड मेडल के सहारे भारत मेडल टैली में अठारहवें स्थान पर है। और ये जो भारत ने एक गोल्ड मेडल जीता है ना, ये किसने जीता है? नीरज चोपड़ा ने जीता है। और नीरज चोपड़ा इस चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। और इन्होंने भाला फेंक स्पर्धा में जीता है। और कितना भाला फेंक कर जीता तो अट्ठासी दशमलव एक सात मीटर के थ्रो करके इन्होंने गोल्ड मेडल जीत लिया है? बताओ किस फुटबॉलर ने फुटबॉल का सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार वैलन डी'ओर दो हज़ार तेईस जीता? तो फुटबॉल का सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार होता है वैलन डी'ओर पुरस्कार, और ये किसने जीत लिया है? तो अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी ने जीत लिया है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों याद रखना जो मेसी हैं ये वैलन डी'ओर पुरस्कार सबसे ज़्यादा बार जीतने वाले फुटबॉलर बन गए हैं। इन्होंने अब तक कितनी बार ये पुरस्कार जीता है? आठ बार, ठीक है। और हम बात कर लेते हैं कि महिलाओं की श्रेणी में वैलन डी'ओर पुरस्कार दो हज़ार तेईस किसने जीता? तो महिलाओं की श्रेणी में जीता है एताना बोनमाती ने, ठीक है। और ये बार्सिलोना की फुटबॉलर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला सॉफ्टबॉल एशिया कप दो हज़ार तेईस का खिताब किस देश की टीम ने जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, जापान की टीम ने, ठीक है। तो महिला सॉफ्टबॉल एशिया कप का आयोजन किया गया दक्षिण कोरिया के इंचियोन में, और जीता किसने है? जीता है जापान ने, और आठवीं बार जीता है, और उपविजेता रहा है चाइना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस टीम ने लगातार तीसरी बार men's national ice hockey championship दो हज़ार तेईस को जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा I T B P ने। तो दोस्तों men's national ice hockey championship की बात करें, आयोजन किया गया लद्दाख के लेह में, बारहवां संस्करण खेला गया और I T B P ने जीता है। I T B P यानी कि इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस की टीम ने, और किसको हराया? तो लद्दाख स्काउट्स को हराया एक जीरो से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ग्लोबल शतरंज लीग का पहला संस्करण कहाँ आयोजित हुआ है? दोस्तों ग्लोबल शतरंज लीग का ये पहला संस्करण है, ठीक है, यानी कि पहली बार खेला गया, और कहाँ पर खेला गया? तो यू ए ई के दुबई में ये खेला गया है, ठीक है। और विजेता टीम आपसे पूछा जाएगा, तो दोस्तों इसमें विजेता टीम है Triveni Continental Kings team. Okay, next question है, तेरहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस के विजेता का नाम बताइए। करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये जीता है मध्य प्रदेश ने, ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और आयोजन किया गया आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में, तेरहवां संस्करण खेला गया है, जीता है मध्य प्रदेश ने, उप विजेता है महाराष्ट्र। और इसी क्रम में आपसे पूछा जाएगा men's hockey junior Asia cup दो हज़ार तेईस, तो इसकी जो विजेता टीम है ये अपने देश की भारत टीम है, ठीक है। और men's hockey junior Asia cup का आयोजन किया गया ओमान के सलालाह में, जीता है भारत ने, उप विजेता है पाकिस्तान, और भारत ने चौथी बार ये कप जीत लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फीबा बास्केटबॉल विश्व कप दो हज़ार तेईस किस देश की टीम ने जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा जर्मनी की टीम ने, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों जो फीबा टर्म यूज हुआ है ना, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो इंटरनेशनल बास्केटबॉल फेडरेशन इसका फुल फॉर्म होता है। आयोजन किया गया है फिलीपींस, जापान और इंडोनेशिया, तीन देशों में, जीता है जर्मनी ने, और उन्नीसवां संस्करण खेला गया है, ठीक है। इसका बीसवां संस्करण दो हज़ार सत्ताईस में खेला जाएगा और कतर में खेला जाएगा। बताओ हाल ही में कौन सा भारतीय फुटबॉल क्लब स्वीडन में गोथिया कप जीतने वाला पहला भारतीय क्लब बन गया है? तो गोथिया कप जीतने वाला पहला भारतीय क्लब बन गया है Miner, Minerva academy club. D option correct हो जाएगा। देखिए दोस्तों, जो मिनर्वा एकेडमी क्लब है ना, ये स्वीडन में गोथिया कप जीतने वाला पहला क्लब बन गया है। और गोथिया कप क्या है? तो सत्रह सौ टीमों के साथ दुनिया भर का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय युवा फुटबॉल टूर्नामेंट है, ठीक है। और इसको जीतने वाला जो पहला भारतीय क्लब है ये मिनर्वा एकेडमी क्लब बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लीजेंड क्रिकेट लीग दो हज़ार तेईस का खिताब किसने जीता? तो ली, लीजेंड क्रिकेट लीग जो है, जो क्रिकेटर रिटायर्ड हो जाते हैं उनके लिए ये खेला जाता है, ठीक है। किसने जीता है? एशिया लायंस ने जीता है। ओके, तो डिटेल की बात कर लेते हैं। लीजेंड क्रिकेट लीग ये रिटायर्ड क्रिकेटरों का टी ट्वेंटी क्रिकेट लीग है। आयोजन किया गया कतन कतर की राजधानी दोहा में। और तीसरा संस्करण खेला गया है, जीता है एशिया लायंस ने और इस टीम की कप्तानी करी थी शाहिद अफरीदी ने। उपविजेता है वर्ल्ड लॉयंस की टीम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आई सी सी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस की विजेता टीम कौन है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑस्ट्रेलिया इसमें विजेता टीम है। और ऑस्ट्रेलिया ने किसको हराया है? तो देखिए क्रिकेट वर्ल्ड कप में भी ऑस्ट्रेलिया ने अपन को हरा दिया, ठीक है। और जो टेस्ट वर्ल्ड कप हुआ है इसमें भी ऑस्ट्रेलिया ने भारत को एक सौ नौ रनों से हराया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वन की बात कर लेते हैं। तो किस देश की महिला टीम ने आई सी सी महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का खिताब जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम ने, ठीक है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। डिटेल की बात कर लेते हैं तो ऑस्ट्रेलिया की टीम ने फाइनल मैच में दक्षिण अफ्रीका को हराया है उन्नीस रनों से और छठी बार महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस का खिताब जीत लिया। आठवां संस्करण है, आयोजन किया गया दक्षिण अफ्रीका में, जीता है ऑस्ट्रेलिया ने और जो मेजबान देश है दक्षिण अफ्रीका ये रहा है उपविजेता। नेक्स्ट वन की बात करें तो महिला ओ डी आई वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस का खिताब किसने जीता? ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर चार साल में वर्ल्ड कप होते हैं ना, तो महिला ओ डी आई वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस की हम बात करें तो ये जीता है किसने? ऑस्ट्रेलिया ने। सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और कौन सा संस्करण खेला गया था? बारहवां संस्करण था। और हम बात करें कि आयोजन कहाँ पर किया गया था महिला ओ डी आई वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस का, तो आयोजन किया गया था न्यूजीलैंड में। ओके, नेक्स्ट वन की हम बात करें राष्ट्रमंडल यानी कि कॉमनवेल्थ गेम्स दो हज़ार बाईस की, ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तो इसमें भारत ने टोटल कितने पदक जीते हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा भारत ने टोटल इकसठ पदक जीते हैं। डिटेल की हम बात कर लेते हैं तो देखिए राष्ट्रमंडल खेल दो हज़ार बाईस आयोजन किया गया इंग्लैंड के बर्मिंघम में, बाईसवां संस्करण है। और राष्ट्रमंडल खेलों में ऑस्ट्रेलिया ने टोटल एक सौ अठहत्तर पदक जीते हैं और ऑस्ट्रेलिया मेडल टैली में पहले स्थान पर है, इंग्लैंड दूसरे स्थान पर है, कनाडा है तीसरे स्थान पर। भारत ने टोटल कितने मेडल जीते हैं? इकसठ मेडल जीते हैं और भारत इन इकसठ मेडल के सहारे मेडल टैली में फोर्थ पोजीशन पर है। ठीक है, तो कॉमनवेल्थ खेल चूँकि चार साल में आयोजित किए जाते हैं, दो हज़ार बाईस में आयोजित किए गए और अब दो हज़ार छब्बीस में आयोजित किए जाएंगे। ठीक है, तो दो हज़ार छब्बीस तक ये टॉपिक लगातार पूछा जाता रहेगा। ओके, तो यहाँ पर हमने जितने भी स्पोर्ट्स से रिलेटेड अवार्ड बन सकते थे उन सभी को हमने डिस्कस किया, यानी कि sports related cup trophy tournament से जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे सभी को हमने डिस्कस कर लिया है। दोस्तों आप लोगों के लिए एक बड़ी गुड न्यूज़ है, जिस प्रकार से हमने सभी क्वेश्चन को डिस्कस किया है उसी प्रकार से यदि आप टॉपिक वाइज पूरे करंट अफेयर्स को पढ़ना चाहते हैं, आपका एग्जाम हाल फिलहाल है। यदि आप यू पी पी की तैयारी कर रहे हैं, बी पी एस सी की तैयारी कर रहे हैं या फिर एस एस सी जी डी की तैयारी कर रहे हैं, अभी सारे एग्जाम लगे पड़े हैं। ठीक है, तो एग्जाम के लिए समय कम है और रिवीजन ज़्यादा करना है, तो हम कम समय में ज़्यादा रिवीजन कर सकते हैं ई बुक के माध्यम से। इसके लिए हमारी करंट अफेयर्स की ई बुक लॉन्च हो गई है और Static Gk की रामबाण ई बुक लॉन्च हो गई है, साइंस की ई बुक लॉन्च हो गई है और यू पी की तैयारी करने वाले यू पी पी और आर ओ ए आर ओ की तैयारी करने वालों के लिए यूपी जीके और करंट की ई बुक लॉन्च हो गई है स्पेशली। ठीक है, तो आप इन सभी ई बुक को परचेस कर सकते हैं। इन सभी ई बुक का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये आपके बहादुर सर का वादा है, यदि आप इन ई बुक से तैयारी करेंगे तो आप एग्जाम में अच्छा स्कोर करके आएंगे। यदि आपने यहाँ तक वीडियो देख लिया है तो आप शानदार स्टूडेंट हैं, आप सिंसियर स्टूडेंट हैं और आप पढ़ाई करने वाले स्टूडेंट हैं। ठीक है, तो एक क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। जो क्वेश्चन हम एज अ टेस्ट इसी वीडियो से पूछते हैं, बताओ क्रिकेट वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस जीता तो ऑस्ट्रेलिया ने है, भारत को हराया है, लेकिन आपको बताना है कि इसमें प्लेयर ऑफ the tournament का अवार्ड किसने जीता है। आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, फटाफट से आप कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर शेयर कीजिए। हम हर कमेंट को देखते हैं और रिप्लाई भी देते हैं। यदि मुझे लगता है कि किसी ने बहुत अच्छा आंसर लिखा है, डिटेल में लिखा है आंसर, तो हम उसका रिप्लाई भी देते हैं। आपको वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए। आपके दोस्त भाई बहन जितने भी आपके दोस्त पढ़ाकू हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा पढ़ाई करते हैं, उन तक इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन दबा लीजिए ताकि जब भी मैं नया वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके, आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख सकें। इसी प्रकार से टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स को देखने के लिए हमारी प्लेलिस्ट को विजिट कीजिए। प्लेलिस्ट की लिंक आपको आई बटन में मिलेगी, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, या फिर अभी आपको स्क्रीन के ऊपर तीन वेरी यूजफुल वीडियो दिख रहे होंगे, इन वीडियोस को ज़रूर देख लें। Thank you दोस्तों, बाकी मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।